मानसिक, शारीरिक और भावनात्मक तौर से हेल्दी रहने के लिए भरपूर नींद लेना जरूरी है। दुनिया भर में जब लॉकडाउन ने दस्तक दी तो ज्यादातर लोगों के लिए घर ही ऑफिस बन गया। परिवार की तुलना में कंप्यूटर स्क्रीन के सामने हम ज्यादा वक्त बिताने लगे। इसका असर हमारी फिजिकल एक्टिवटी से लेकर नींद पर भी पड़ा, जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। नींद की कमी से काम करने वाली महिलाएं सबसे ज्यादा प्रभावित होती हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि महिलाओं को पुरुषों की तुलना में ज्यादा नींद की जरूरत होती है। साल 2014 में एक्सप्लोरिंग सेक्स एंड जेंडर डिफरेंसेस इन स्लीप हेल्थ, a सोसाइटी फॉर वुमेन हेल्थ रिसर्च की रिपोर्ट नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन में पब्लिश हुई। इसके अनुसार महिलाओं और पुरुषों में नींद के घंटे अलग-अलग होते हैं, यानी दोनों को सोने के लिए जो समय चाहिए उसके घंटे अलग हैं। रिसर्च के अनुसार महिलाओं को अनिद्रा और रेस्टलेस लेग सिंड्रोम होने का खतरा 40% ज्यादा होता है। पुरुषों को महिलाओं की तुलना में ज्यादा गहरी नींद आती है। अमेरिका के डॉक्टर शिवाशीष डे इस रिसर्च को सही बताते हैं। उन्होंने कहा कि महिलाओं को पुरुषों से ज्यादा नींद की जरूरत होती है। रेस्टलेस लेग सिंड्रोम के लक्षण पैरों में दर्द, कंपन, झुनझुनाहट और बेचैनी है। ऐसे लोगों को नींद कम आती है। ऐसा लगता है कि पैरों में कुछ रेंग रहा है। महिलाओं और पुरुषों का बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर अलग होता है, इसलिए दोनों को नींद की जरूरत भी अलग होती है। डॉक्टर सुभाशीष डे के अनुसार रिसर्च के दौरान इस बात को फोकस किया गया कि महिला और पुरुष दोनों अपना दिन कैसे बिताते हैं। पेड अनपेड काम, सामाजिक जिम्मेदारी और परिवार की देखभाल का समय भी नोट किया गया। डॉक्टर सुभाशीष डे कहते हैं कि महिलाओं के दिन में झपकी लेने की संभावना ज्यादा होती है, क्योंकि बाकी समय में अगर वे सोती हैं तो किसी न किसी काम से उन्हें उठना पड़ता है। नींद पूरी तभी होती है जब कोई आपको बीच में ना जगाए। दिन में बच्चे और पति घर से बाहर होते हैं और उन्हें झपकी लेने का समय मिल जाता है। इस वजह से रात की नींद में कमी आती है। महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले 11 से 13 मिनट अधिक नींद आती है। हालांकि गहरी नींद के मामले में पुरुष ज्यादा खुशनसीब होते हैं। परिवार की देखभाल के लिए महिलाओं को आधी रात में उठने की संभावना रहती है। अब समझिए कि क्या कारण है जो महिलाओं को पुरुषों की तुलना में ज्यादा और अच्छी नींद की जरूरत होती है। Sleep disorder. महिलाओं में नींद कम आना और रेस्टलेस लेग सिंड्रोम होने का खतरा 40% ज्यादा होता है। इसकी वजह से उन्हें अपने पैर को हिलाने की इच्छा होती है। इस वजह से बीच-बीच में उनकी नींद खुलती रहती है और वे भरपूर नींद नहीं ले पाती हैं। इस टूटी हुई नींद को पूरा करने के लिए महिलाओं को ज्यादा नींद की जरूरत पड़ती है। हार्मोनल असंतुलन। महिलाओं में पूरी जिंदगी कई तरह के हार्मोनल परिवर्तन होते हैं, जिससे उनके सर्केडियन रिदम, बॉडी क्लॉक जो सोने और उठने का दिमाग को संकेत देती है, उसमें गड़बड़ी होती है। इस वजह से महिलाओं को ज्यादा नींद की जरूरत होती है।
Mental health. पुरुषों की तुलना में महिलाओं के डिप्रेशन में जाने की संभावना भी दोगुनी होती है। भारत में महिलाओं को अपने प्रोफेशनल और निजी जिंदगी दोनों की जिम्मेदारी उठानी पड़ती है। ऐसे में उन्हें प्रतिकूल Mental health का सामना करना पड़ता है। डॉक्टर डे कहते हैं कि हेल्दी Mental health के लिए भरपूर नींद की जरूरत होती है। पर्सनल लाइफस्टाइल और फिटनेस। रात की अच्छी नींद महिलाओं के मेटाबॉलिज्म में मदद करती है। ये व्यायाम, ध्यान और दिन भर के जरूरी कामों को करने के लिए शरीर में एनर्जी देती है। लाइफबोरो यूनिवर्सिटी यूके के शोधकर्ताओं के अनुसार मल्टीटास्किंग होने के कारण महिलाओं को पुरुषों की तुलना में ज्यादा नींद की जरूरत होती है। महिलाओं को पुरुषों की अपेक्षा कितनी ज्यादा नींद की जरूरत होती है? महिलाओं को पुरुषों की तुलना में 20 से 30 मिनट ज्यादा नींद चाहिए। उनको लाइफस्टाइल, फिटनेस और कई जिम्मेदारियों को एक साथ मैनेज करना होता है। उनके लिए यह जरूरी है कि वे रात 10 से सुबह 7 बजे तक सोएं। लगातार कम से कम 7 घंटे की आरामदायक नींद लेने की कोशिश करें। दिन में झपकी लेने से बचना चाहिए। कैफीन, शराब और निकोटीन कम पीना चाहिए। रात में हेवी डिनर भी नहीं लेना चाहिए। खाने के बाद थोड़ा टहलना चाहिए और सोने से पहले ज्यादा पानी पीने से भी बचना चाहिए, नहीं तो बार-बार बाथरूम के लिए उठना पड़ सकता है। अपने बेडरूम की सभी लाइट बंद करके सोना चाहिए, इससे नींद अच्छी और गहरी आती है। गर्म पानी से नहाकर सोने से भी नींद अच्छी आती है। अगर आप गर्भवती हैं तो गर्म पानी से नहाना नहीं चाहिए, इससे आपको दिक्कत हो सकती है। इसी के साथ हम आज की खबर को समाप्त करते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।